अगली खबर रायपूर से जहां राश्णों गाउं जिले के ग्राम माडी तराई में रहने वाली युवदी की मोत को परिश्णों ने हत्या बताया है जानकारिय नुसार राश्णों गाउं जिले के डोंगरगर थाना शेतर की ग्राम माडी तराई गाउं में यूती का गाउं के ही रहने वाले मोहन वर्मा के साथ प्रेम प्रसंख चल रहा था और इसी बीच यूवक का शादी के लिए रिष्णा होने के बाद यूवक ने यूती सीमा साहों को अपनी रास्ते से हटाने की योशना बनाए और डोंगरगर के वेलकम लॉंच पर बुलाया जिस पर लड़की ने एक लेटर पर लिखा था कि वह घर छोड़ कर जा रही है और उसे मारने के लिए मोहन वर्मा उन्हें बुलाया है अगर लड़की वापिस आती है तो मोहन वर्मा को माख करने और नहीं आने पर सजा दिलाने की बात एक लेटर पर लिखी थी जो अभी लड़की के मोत के बाद परजनों को मिला वही परजनों ने यह आरोप लगाए कि दुपहर साड़े बारा में वेलकम लॉंच में प्रेमी मोहन वर्मा ने यूपती का गला दबाकर मोत के घाट उतार दिया और डर से लड़की को जहर पिलाया और डोंगरगढ अस्पताल लेकर गए जिसमें मोहन के भाई बाप और दोस भी पहुँचे जो CCTV कैमरा में कैद हो गई है और लड़की को अस्पताल में छोड़कर भाग निकल ले और जब तक लड़की के पिता और परजन पहुँचते तब तक लड़की सीमा की मौत हो गई थी वही परजनों ने हत्या के अशंका जताई और डोंगरगढ थाने में मोहन वर्मा और उनके पिता भाई और दोस के किराब शिकायत लिगवाई जिस पर पुलिस ने मोहन वर्मा पर अप्राद दर्श कर रिमान कर लिया और वहीं पुलिस और हस्पताल के डॉक्टर के द्वारा बयान बदले का दबाब बनाने और बेटी के हत्यारे को सजा नहीं मिलते देखकर यूति के परशनों निराशनों गाउं मुख्याले एसपी कार्याले पहुंचकर एसपी से मिलकर सीमा साहू के हत्या करने वाले प्रेमी मोहन वर्मा और उनके साथ देने वाले को कड़ी से कड़ी सजा देने की गुहार लगा रहे है किस लिए एसपी कर ला है आप लोग क्या मौमला है यह सीमा साहू जो है मनित लेके वो जो मोहन वर्मा और परिवार के साथ मिले मडर करके अने अस्पताल में भरती करीश और जहर पिलायरी सुझा और उकर बाद उपरहार हो देए और जाच जो चलतरी से डौगार थाना से को लिपा पोती करीश है ना जो थारा लगना चाहिए अध्या के उनिल लगेश वकर से हम जांच संतुष्ट नहीं हैं हम एसपी साहब से अपन मांग राखा थान उकर से दुसरा धिकारी जांच कराया जाए और हमको न्याय मिनना चाहिए आपका नाम बतादी राम कुमार स आज ग्राम मांडी करेंगे कुछ लोग उने यहां करके ग्यापन दिया है जिसमें उने ऐसा आरूप लगाया है कि उनके गाउं के रहने वाली सीमा साभू के द्वारा आत्मत्या की गई थी उसमें बिवेचक के द्वारा सही कारवाई नहीं की जारी है उन्हें यह बताया गया कि यह आवश्यक होगा तो प्रकान बिवेशक बदल दिया जाएगा पुलिस गंभीता से इस प्रकान की जांच कर रहे हैं और स्डियोप डोंगर गडिस्टास्ता समीशा भी कर रहे हैं और जो भी पिवेश्या में साक्ष मिलेगा तो असी यह बताया कि यह बाल इकन को क्लिक तर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें और स्ब्सक्राइब